नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to this most comprehensive and to the point lecture series on some crucial topics जो यूपीएससी मेंस से बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही प्रीलिम्स से भी बहुत बार इनमें से क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। And so in this series जो इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो, हम लोग बात करने वाले हैं URBANISATION टॉपिक के बारे में। Urbanization, their problems and remedies. मैं उम्मीद करता हूं कौन से पेपर में, कौन से जीएस पेपर में ये पार्ट आता है ये तो आप सब जानते ही हो। इस लेक्चर का ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, सबसे पहले let me clear you about this. मैंने आपके लिए कुछ माइंड मैप प्रिपेयर किया है जिसके थ्रू मैं आपको इस पूरे URBANISATION टॉपिक को समझाने की कोशिश करूंगा। ये माइंड मैप को और इस लेक्चर को अगर आपने दो से तीन बार देख लिया और रिवाइज कर लिया तो बिलीव मी इस टॉपिक से रिलेटेड भले कोई भी क्वेश्चन आ जाए, भले आपको ऐसे लिखना पड़ जाए, you would be able to write that essay. तो चलिए, ऑब्जेक्टिव मैं क्लियर कर चुका हूं। हम इन पॉइंट्स पे डिस्कस करने वाले हैं जो मैंने अभी आपको दिखाए हैं, ताकि अगर आपको ये पॉइंट्स आते हैं तो आप टाइम वेस्ट ना करें इस लेक्चर को देख के। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं आज के टॉपिक को, that is urbanization, their problems and remedies. सबसे पहले हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे इसकी डेफिनेशन पे, क्योंकि देखो दोस्तों, आप लोगों को सबसे पहले इसकी प्रॉब्लम्स, इसकी रेमेडीज समझने से पहले इस चीज पे फोकस देना चाहिए कि ये URBANISATION क्या होता है। इसी तर्ज पे इससे मिलती जुलती एक टर्मिनोलॉजी अर्बनिज्म क्या होता है, और इन सबसे पहले इन दोनों टर्मिनोलॉजीज को भी समझने से पहले आपको यह समझना चाहिए कि अर्बन का ही मतलब क्या होता है। ये अर्बन हम बोल तो देते हैं ना बहुत आसानी से कि यार ये तो रूरल एरिया से बिलोंग करता है, इसको क्या ही इंग्लिश आती होगी, ठीक है, ऐसे क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए किसी को भी। फिर कई बार हम लोग अर्बन एरिया को चलते चलते बोल देते हैं, जैसे मैं इंदौर सिटी से बिलोंग करता हूं, यार ये तो अर्बन एरिया में आता है। तो हम किस पैरामीटर को सोच के अर्बन बोल रहे हैं ये हमको पता होना चाहिए। तो दोस्तों, अर्बन एरिया को दो तरीके से क्लासिफाई किया जाता है, एक होता है डेमोग्राफिक और एक होता है सोशियोलॉजिकल। सबसे पहले हम डेमोग्राफी पे बात करते हैं। डेमोग्राफी का मतलब होता है वहां पे रहने वाली पर्टिकुलर एज की पॉपुलेशन। तो जब हम डेमोग्राफी के बिहाफ पे किसी एरिया को अर्बन एरिया बोलते हैं तो हमारा जो फोकस होता है वो होता है on the size of population. और ये बात तो आप जानते हो कि अर्बन एरिया में जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज्यादा होती है। इसी के कारण जो पॉपुलेशन की डेंसिटी होती है अर्बन एरिया में वो ज्यादा होती है। तो ऐसे एरिया जहां पे जो साइज को फोकस रख के बोला जाए और जहां पे पॉपुलेशन की डेंसिटी ज्यादा हो और साथ ही साथ जो नेचर ऑफ वर्क है वो भी बहुत ज्यादा हो। अब नेचर ऑफ वर्क का मतलब जैसे कि कोई कारपेंटर है, कोई एमएसएमई में काम कर रहा है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, हो सकता है वहां पे पीएसयू हो। तो ये सब जो चीजें होती हैं अलग अलग नेचर ऑफ वर्क, हो सकता है फाइनेंशियल कैपिटल जैसे इंदौर को बोला जाता है। तो ये जो अलग अलग नेचर ऑफ वर्क होते हैं ये किसी भी एरिया को अर्बन एरिया बनाते हैं। ये किस पैरामीटर पे हमने अर्बन एरिया बोला? डेमोग्राफिक के। एक होता है सोशियोलॉजिकल। अब देखिए यहां पे दोनों चीजें बिल्कुल डिफरेंट हैं। जब हम सोशियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट के थ्रू किसी एरिया को अर्बन एरिया कहेंगे तो उसके जो पैरामीटर्स हैं, जो मापदंड हैं, वो बदल जाएंगे। यहां पे पैरामीटर कौन सा आएगा? हेट्रोजिनिटी का। अब दोस्तों आपको ये बात पता होगी कि अर्बन एरिया में बहुत तरीके के कास्ट, बहुत तरीके के प्लूरलिस्ट सोसाइटी आपको मिल जाएगी, बहुत तरीके के आपको अलग-अलग तरीके के लोग मिल जाएंगे, कास्ट, क्रीड, रिलीजन एक्सेट्रा। तो यहाँ पे जो हेट्रोजिनिटी है वो बहुत ज्यादा होती है। और ये हमने अभी नेचर ऑफ वर्क में भी देखा, ये भी एक हेट्रोजिनिटी है, सब लोग अलग-अलग काम कर रहे हैं, बहुत तरीके के काम चल रहे हैं। तो जहां पे हेट्रोजिनिटी पे फोकस हो, क्वालिटी ऑफ लाइफ और इंटरडिपेंडेंस, इन चीजों को फोकस करके अगर जब बोलते हैं तो ये सोशोलॉजी का कॉन्सेप्ट बन जाता है जिसको अर्बन कहते हैं। अब अगर आप में से किसी को ये सोशोलॉजिकल कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में नहीं आया तो आपको ये समझने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि अर्बन एरिया डेमोग्राफिक और सोशोलॉजिकल कॉन्सेप्ट पे डिफाइन किया जाता है। उम्मीद करता हूं आप समझ पाए। अब मैं आपको लेके चलता हूं अर्बनिज्म पे। अर्बनिज्म का क्या मतलब होता है? अर्बनिज्म का मतलब होता है ये एक वे ऑफ लाइफ बताता है। ये बेसिकली बताता है कि किसी भी एरिया में जो लोग रह रहे हैं वो किस तरीके से इंटरैक्ट करते हैं, भले ही सोशली करें या कल्चरली करें। तो हमने क्या देखा, अर्बनिज्म क्या होता है? अर्बनिज्म एक वो पैटर्न ऑफ लाइफ होती है जिसमें एक एरिया में लोग सोशली और कल्चरली इंटरैक्ट करते हैं, तो इसको बोला जाता है अर्बनिज्म। अब हम लोग हमारे कॉन्सेप्ट पे चल रहे हैं जिसको हमें बहुत इलेबोरेटली यहाँ पे समझना भी है, और वो कॉन्सेप्ट क्या है? वो है हमारा कॉन्सेप्ट urbanisation का। ये क्या होता है urbanisation? तो बेसिकली urbanisation को डिफाइन किया जाता है एक एज अ स्ट्रक्चरल प्रोसेस। ये एक स्ट्रक्चरल प्रोसेस है, प्रोसेस है जिसके थ्रू कोई भी एरिया रूरल से अर्बन की तरफ शिफ्ट होता है। अब इसी कारण से हमने अर्बन को पहले डिफाइन किया था। अर्बन एरिया में डेमोग्राफिक में हमने क्या देखा था? पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा होगी, नेचर ऑफ वर्क बहुत ज्यादा होगा। तो ये ऐसा स्ट्रक्चरल चेंज होता है which is generally related to industrialisation.
अर्बन एरिया बनने के पहले सबसे पहले वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू होता है। अब जहां भी जिस भी जगह पे इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू होता है वो क्यों रूरल से अर्बन एरिया में कन्वर्ट हो जाता है, आपको यहां पे ये समझना चाहिए। क्योंकि जब भी किसी एरिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन डेवलप होता है, सबसे पहले मुझे बताओ वहां पे क्या डेवलप होगा? एग्जैक्टली एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो गया। अरे इंडस्ट्री खुलेगी तो नौकरियां मिलेगी ना लोगों को। हम लोग क्यों कोशिश करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्रीज खुले हमारे देश में? क्यों हमने कोविड पेंडेमिक के टाइम पे कोशिश किया था कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो है जो चाइना से बाहर आ रही हैं वो हम भारत में बुला पाए? एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, क्योंकि आपको पता होना चाहिए NSSO that is national sample survey office की रिपोर्ट के हिसाब से currently India is standing at 45 years highest unemployment rate. Can you believe? तो बात समझ में आ रही है क्यों जरूरी है, क्यों अर्बन एरिया जरूरी है। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं, 70% इंडिया रूरल एरिया में रहता है हमारा, सिर्फ 30% सॉरी पॉपुलेशन, 70% population resides in the rural area and only 30% population resides in urban area. तो आपको समझ में आया कि कितना जरूरी है इंडस्ट्रियलाइजेशन। चलिए अब एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो गया। जब एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है तो लोग उस इंडस्ट्री के आसपास ही आके रहेंगे। जब उस इंडस्ट्री के आसपास ही आके रहेंगे तो एक बहुत छोटे से एरिया में बहुत सारी जनता आने आके रहने लग जाएगी। जब ऐसा होगा तो कंसंट्रेशन ऑफ पीपल हो जाएगा एक छोटे से एरिया में। तो यहां पे क्या होगा, पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ जाएगी। और यही पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ने को तो हमने अर्बन एरिया कहा था ना अभी। तो ये देखो, अब क्योंकि यहां पे जनता आके बहुत सारी रहने लग गई तो क्या होता है, बहुत सारे लोगों को फाइनेंसेस की जरूरत पड़ेगी, होम लोन लेंगे लोग, घर में रहे रहोगे या नहीं रहोगे तो फाइनेंस की जरूरत पड़ेगी। तो फाइनेंस टेक्नोलॉजीज जो होती हैं, फिनटेक जिसको हम बोलते हैं, या फाइनेंस कंपनीज, वो आएंगी। एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत पड़ेगी, साथ ही ट्रांसपोर्टेशन बेहतर होगा। मेट्रो जब आई तो वो दिल्ली में क्यों आई? Population density is one of the parameter to introduce metro in any city. Delhi की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है, इसलिए ट्रांसपोर्टेशन वहां का इतना बेहतर है। साथ ही टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, क्योंकि जब एक बहुत छोटे एरिया में लोग आके रहने लग जाएंगे तो आपको नहीं लगता कि इंटरनेट कंपनीज अलग-अलग, मतलब उस जगह पे आके अपने बहुत सारे टावर्स लगाएगी, मोबाइल टावर्स बहुत सारे लगेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अब लोग खरीदेंगे सिम को, जियो वाले तो आग ही लगा देंगे वहां पे। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से ये सारी चीजें भी डेवलप हो जाएंगी और इस तरीके से एक स्ट्रक्चरल प्रोसेस होगी जिसमें चेंज आ जाएगा, रूरल से अर्बन एरिया में चीजें कन्वर्ट हो जाएंगी। उम्मीद करता हूं मैं अभी तक आपको क्या-क्या डिलीवर कर दूं चुका हूं, अर्बन का मतलब, अर्बनिज्म का मतलब और urbanisation का मतलब, यहां तक आपको पूरी चीजें क्लियर हो गई होंगी।
तो चलो दोस्तों, now let's talk about certain statistics related to the urbanization in our country. क्योंकि जब भी आप मेंस आंसर राइटिंग करोगे तो आपके पास में हर टॉपिक से रिलेटेड कुछ ना कुछ स्टैटिस्टिक्स होना जरूरी है। You can use it in the introductory part, also you can use it in the conclusion part. तो देखो 2011 सेंसस के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था कि अर्बन पॉपुलेशन सिर्फ 30% लोग रहते हैं और 70% फिर कहाँ रहेंगे? आसमान पे तो रहेंगे नहीं, मार्स पे अभी तक हम जा नहीं पाए, तो 70% कहाँ रहेंगे? रूरल एरिया में, ठीक है। इसके बाद हम लोग अगर अर्बन एरिया की बात करें, मतलब यहाँ पे जब मैं जो फैक्ट बताने जा रहा हूं इसको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। मैं क्या बता रहा हूं, पहली बात तो ये कि अर्बन पॉपुलेशन जो है हमारी बहुत कम है, लगभग लगभग 30%, आपने ये समझ लिया। इस 30% में भी जो मेजोरिटी लोग हैं, मतलब कि एक बहुत बड़ी तबका 25% लोग स्लम्स में रहते हैं। मतलब आप समझ पा रहे हो कि हमारे यहां जो अर्बन पॉपुलेशन रहती है या जो अर्बन पॉपुलेशन का पार्ट है लोग, उसका एक बहुत बड़ा तबका लगभग लगभग 25% स्लम्स में रहता है। इसी कारण से जब आप धारावी को देखते हो ना तो आपको शौक नहीं होना चाहिए। इसमें भी जो 50% से ज्यादा स्लम्स हैं वो महाराष्ट्र में। ये एक फैक्चुअल पॉइंट था जो आपको ध्यान रखना चाहिए। अब थोड़ी सी हम लोग चर्चा कर लेते हैं, कुछ फैक्टर्स पे देखते हैं, ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं which led to the urbanization, मतलब URBANISATION किन फैक्टर्स के कारण में होता है। सबसे पहला फैक्टर आएगा इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज। ऑफ कोर्स सी बात है, अभी देखा था हमने, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, जॉब्स बढ़ेंगी, जॉब्स बढ़ेंगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी, ये पुल फैक्टर की तरह काम करेगा, लोगों को अपनी तरफ खींचेगा, ज्यादा से ज्यादा लोग यहाँ आना चाहेंगे। कंपनीज का एग्लोमरेशन होगा, कंपनीज भी चाहेगी कि हम ऐसी जगह जा-, जाएं जहां पे हमारे पास वर्कफोर्स अवेलेबल हो, ये सारी चीजें। सेकंड जो फैक्टर है which led to the urbanization वो है प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड यूटिलिटीज। अब आप बोलोगे कि प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों जरूरी है? जैसा भी मैंने आपको मेट्रो का एग्जांपल दिया था, अगर आपकी सिटी में मेट्रो अवेलेबल है तो कंपनीज को ये बात पता है कि हमारे यहाँ पे कम्यूट लोग आसानी से कर पाएंगे, कोई 50 किलोमीटर दूर रहता है तो भी हमारी कंपनी में आसानी से आ जाएगा मेट्रो का इस्तेमाल करके। तो इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरी है। इलेक्ट्रिसिटी ज़रूरी है। अगर मान लो कंपनी खोलनी है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो खोलूंगा क्या मैं? कभी भी नहीं। कम्युनिकेशन, मान लो वहाँ पे मोबाइल टावर काम ही नहीं करते हैं, कोई टावर ही नहीं है, क्या मैं कंपनी खोलूंगा? बिल्कुल भी नहीं। वाटर अवेलेबिलिटी, आज ये बताओ मुझे कौन सी ऐसी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है जिसको पानी की कमी नहीं है? तो पानी अगर कहीं पे बहुत ज़्यादा कम होगा तो क्या वहां इंडस्ट्री डालूंगा? बिल्कुल भी नहीं।
फिर बेटर पब्लिक फैसिलिटी। अब क्योंकि मेरी कंपनी में मैं लोगों को एम्प्लॉय करूंगा, मतलब कि लोग आके रह, रहेंगे उस कंपनी के आसपास, अगर वहाँ पे हेल्थ फैसिलिटी प्रॉपर नहीं होगी तो क्या लोग आना चाहेंगे? क्या उनके बच्चों को अगर प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिलेगी तो क्या लोग आना चाहेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो पब्लिक फैसिलिटीज जब तक आप बेहतर नहीं कर देते in terms of health and education, जब तक वो एरिया अर्बनाइज नहीं हो सकता। इसके बाद में ग्लोबलाइजेशन, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसको मैंने आपको ग्लोबलाइजेशन के लेक्चर में समझाया था। मैं उम्मीद करता हूं आपने ग्लोबलाइजेशन की भी यूपीएससी मेंस आंसर राइटिंग का लेक्चर जरूर देखा होगा। अगर नहीं तो ग्लोबलाइजेशन BUDDHI IAS ACADEMY टाइप करके इस वीडियो के बाद में उसको जरूर देखना, आपको बहुत अच्छे पैरामीटर्स वहां जानने को मिलेंगे और बिल्कुल इसी तरीके का लेक्चर है, कोई भी पॉइंट मिस नहीं किया गया है। तो आप वहां से ये चीजें समझ जाओगे कि कैसे ग्लोबलाइजेशन के थ्रू URBANISATION होता है। ये पॉइंट मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूं। इसके बाद में दोस्तों आपको मैं ऐसा पॉइंट बताने जा रहा हूं which will fetch you very good marks अगर आप इसको मेंशन करते हो तो, and that is the evolution of urban areas in India, that is urbanization in India का evolution right from the Harappan civilization. तो देखिए, पहला फेज शुरू होता है हड़प्पन सिविलाइजेशन से। यहाँ पे हमको दो मेजर सिटीज देखने को मिलती हैं, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा, दोनों ही पाकिस्तान में हम जानते हैं। ये एक सिविलाइजेशन था जहाँ पे पहली बार हम जानते हैं कि लोग साथ में आके सेटल्ड मैनर में रहने लगे थे। सेकेंड फेज शुरू होता है आर्यन से। हालांकि आर्यंस का जब हमें पता चलता है आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से, वो हमें पता चलता है आगे जाके उनके आर्किटेक्चर के थ्रू। तो आर्यंस के रिमेन्स तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, बट हाँ यहाँ पे देखा गया है बहुत सारे रिकॉर्ड्स में, लिटरेरी सोर्सेस में कि यहाँ पे अर्बन एरियाज डेवलप हो रहे थे। और फाइनली यहाँ से कहानी आगे बढ़ते बढ़ते जब सबसे पहली बार स्ट्रक्चर्ड मैनर में, ध्यान से समझना, पहली बार स्ट्रक्चर्ड मैनर में जब अर्बन एरिया डेवलप हुए, उनको हमने कहा महाजनपद। तो यहाँ पे मौर्य एरिया या लेटर मौर्य एरा में महाजनपद का क्रिएशन होता है, जो कि ये शोकेस करता है कि URBANISATION का डेवलपमेंट हमारे यहाँ बहुत तेज गति से हो रहा था। इसी तर्ज पे मौर्यास के बाद में गुप्ता पीरियड आता है। गुप्ता पीरियड में भी हमें URBANISATION के सोर्सेज देखने को मिलते हैं, क्योंकि गुप्ता पीरियड में फ्यूडलिज्म एंड हो गया था। और आपको ये पता होना चाहिए कि फ्यूडलिज्म की जो बेसिक टेंडेंसी होती है वो होती है रूरलाइजेशन को प्रमोट करना। मतलब समझ गए ना कि गुप्ता पीरियड में फ्यूडलिज्म अगर बढ़ता तो रूरलाइजेशन बढ़ता, मगर ऐसा नहीं हुआ, वहां पे फ्यूडलिज्म खत्म हो गया तो रूरलाइजेशन कम होने लग गया, मतलब कि URBANISATION बढ़ने लग गया। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के देखते हैं हम मुगल एरा में।
मुगल एरा से पहले हालांकि हम दिल्ली सल्तनत की बात कर सकते हैं, क्योंकि दिल्ली सल्तनत का वो टाइम पीरियड है और मुगल टाइम पीरियड भी चलिए साथ में ही पढ़ते हैं। जैसे दिल्ली सल्तनत के इल्तुतमिश को तो कौन नहीं जानता, यहाँ पे इल्तुतमिश ने टाका को इंट्रोड्यूस किया। इसी के साथ साथ अगर गुप्ता एरा की बात करें तो यहाँ पे इक्तादारी सिस्टम आता है। तो यहाँ पे हम ये देख पा रहे हैं कि गुप्ता मुगल पीरियड में करेंसी सिस्टम का इंट्रोडक्शन, आर्ट एंड क्राफ्ट का, कंस्ट्रक्शन का, ये सारी चीज़ें हमें ये दिखाती है कि किस तरीके से अर्बन एरिया डेवलप हो रहे थे। और फाइनली इसको आके कंक्लूड करते हैं ब्रिटिशर्स, जहां पे टेम्पल टाउन्स क्रिएट किए जाते हैं। ब्रिटिशर्स के द्वारा कोस्टल टाउन्स को प्रेफरेंस दी गई थी। हम जानते हैं किस तरीके से ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी में हमने पढ़ा हुआ है कि कोस्टल टाउन्स को डेवलप करके वो जितने ज़्यादा रिसोर्सेज ले जा सकते थे ले जाने की कोशिश कर रहे थे अपने देश। तो हिंटरलैंड्स के तर्ज पे कोस्टल टाउन्स को उन्होंने डेवलप किया, मतलब हिंटरलैंड्स को डेवलप नहीं किया। फिर मिलिट्री और पॉलिटिकल टाउन्स इन लोगों ने डेवलप करना शुरू किए और हमने देखा हुआ है कि तीन मेट्रोपॉलिटन सिटीज इन्होंने डेवलप की थी, कैलकाटा, बॉम्बे एंड मद्रास। फिर कुछ हिल स्टेशंस खुद के मौज मस्ती के लिए डेवलप किए, प्लांटेशन सेटलमेंट्स हम पढ़ते हैं, सिविल लाइंस, कैंटनमेंट एरिया और रेलवे लाइंस इन लोगों ने डेवलप करी जो उस समय की अर्बन एरिया कहलाती है। तो उम्मीद करता हूं कि अभी तक हमने जितने भी पार्ट को कवर किया है वो आप समझ रहे हो। अर्बन, अर्बनिज्म, urbanisation, urbanisation किस तरीके की स्ट्रक्चरल प्रोसेस होती है, factors that led to urbanization, statistics and evolution of urbanization in India, ये आप अभी तक बहुत बेहतर तरीके से समझ चुके हो। चलिए अब हम लोग थोड़े से इन urbanisation के एलिमेंट्स के बारे में बात करने की कोशिश करते हैं जहां से यूपीएससी क्वेश्चन पूछता भी है। जैसे एग्जांपल के तौर पे हीट आइलैंड्स के बारे में यूपीएससी मेंस में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है। तो सबसे पहले एलिमेंट्स में हम लोग देखेंगे कंजेशन। दोस्तों ये तो हम सब जानते ही हैं, हमने अभी स्टैटिस्टिक्स में भी देखा कि किस तरीके से जब urbanisation बढ़ता है तो स्लम एरिया का इमरजेंस होता है, क्योंकि हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा रन होते नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर इतना है नहीं इन टर्म्स ऑफ हाउसिंग कि हम सबको घर प्रोवाइड करवा पाएँ, तो स्लम एरिया इमर्ज होते हैं। इसी तर्ज पे अर्बन एरिया के डेवलपमेंट से क्योंकि माइग्रेशन होता है तो कुछ एक जगह पे जाके लोगों को रहना पड़ता है, क्योंकि उनका कंपल्शन हो जाता है, क्योंकि इंडस्ट्रीज वहीं पे होती हैं। तो ये देखा जाता है कि माइग्रेशन के कारण भी स्लम्स इमर्ज होते हैं, ये भी एक कारण है। तो माइग्रेशन की अगर प्रॉब्लम आए तो मैंने आप इसलिए आपको ये समझाया कि माइग्रेशन के लिए लिखने के लिए आए तो भी आप उसको urbanisation से कनेक्ट कर सकते हो, माइग्रेशन के लिए लिखने के लिए आए तो आप उसको पॉवर्टी से रिलेट कर सकते हो, उसको हाउसिंग से रिलेट कर सकते हो। इन सब चीज़ों से रिलेटिव मैनर में आपका आंसर बहुत शानदार बनेगा।
URBANISATION का दूसरा एलिमेंट है क्राइम। आपको ये पता होगा कि हमारे यहाँ पे जो इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन है वुमेन का, ये बढ़ता ज़रूर है URBANISATION होने के कारण, मगर इसके कारण ही क्राइम भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और वुमेन के अगेंस्ट जैसे अगर आप बात करोगे दिल्ली की, हम जानते हैं कि एक बार बहुत ज़्यादा दिल्ली को क्रिटिसाइज किया जा रहा था, निर्भया कांड को तो कौन नहीं जानता। तो दिल्ली में वुमेन के अगेंस्ट क्राइम रेट इसलिए इतना ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे वुमेन का इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन भी बहुत ज़्यादा है। जब बाहर वो लोग काम करने जाते हैं तो उन पे क्राइम होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी के साथ बहुत सारी गैंग्स बढ़ती हैं अर्बन एरियाज में, क्योंकि गैंग कहाँ पे होगी, वो बोलते हैं ना जहाँ पे गुड़ होगा वहीं मक्खियाँ बैठेंगी। तो जहाँ पे इतने ज़्यादा चोरी के, डकैती के अवसर उनको मिलेंगे, वहीं पे गैंग पनपेगी। इसी के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि अर्बन एरियाज में जो कम्युनिटीज़ का इंटीग्रेशन होता है वो कम होता है, मतलब कि कम्युनिटीज़ आपस में एसोसिएटेड नहीं होती हैं। इस कारण से भी यहाँ पे क्राइम रेट बढ़ता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप ये समझो कि अर्बन एरियाज में जो आज बड़ी-बड़ी सोसाइटीज़ बन रही हैं, उन बड़ी-बड़ी सोसाइटीज़ में व्यक्ति को यही नहीं पता होता है कि मेरे पास वाले फ्लैट में कौन रह रहा है। तो वहाँ पे किसी दिन अगर कोई क्राइम होता है तो वो क्राइम भी जब तक वो व्यक्ति खुद के घर में नहीं आता जिसका वो फ्लैट है, उनको पता ही नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि किसी को मतलब ही नहीं है। इसी तर्ज पे यहाँ पे एजुकेशन की अगर हम बात करें URBANISATION में, तो वो बहुत कॉस्टली हो जाती है। इस कारण से जैसे पहली प्रॉब्लम तो स्लम एरिया डेवलप हो गए, स्लम एरिया में गरीब लोग रहेंगे, गरीब लोगों के पास पैसे नहीं होंगे, तो एजुकेशन कॉस्टली होने के कारण तो वो और भी नहीं भेज पाएंगे, तो ये एक बहुत बड़ा पैरामीटर बन जाता है। फिर सैनिटेशन, अब आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे अर्बन एरिया के डेवलपमेंट के कारण जो सीवरेज प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आज हमारे यहाँ हर अर्बन एरिया में ट्रीटमेंट प्लान्स नहीं लगे हुए हैं, इनफैक्ट डिस्पोजल की प्रॉपर व्यवस्था भी नहीं की जाती है। आपको पता होना चाहिए कि सॉलिड वेस्ट का डिस्पोजल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी तर्ज पे अब तो और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है आफ्टर दिस कोविड पेंडेमिक, क्योंकि हमारे देश में अब जो बायो वेस्ट जनरेट हो रहा है इसको हमें बहुत मिशन मोड में डिस्पोज करने की कोशिश करना पड़ेगी, और एल्स हमारा एक्वेटिक और फॉरेस्ट इकोसिस्टम बर्बाद हो सकता है। अब क्योंकि हमारे यहाँ सैनिटेशन की व्यवस्था प्रॉपर नहीं है तो हमारे यहाँ हेल्थ कंसर्न्स डेवलप हो जाते हैं। हमारे यहाँ हम जानते हैं कि डायरिया, जैसे दिल्ली तो बहुत बड़ी समस्या से गुजर रहा था एक टाइम पे, हेल्थ इफेक्ट्स में बहुत ज़्यादा नेगेटिव हमको देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि हेल्थ के कारण हमारे यहाँ जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर होता है, ये ऐसा माना जाता है कि हमारे देश में सिक्सटी परसेंट है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे लोगों के पास में इंश्योरेंस नहीं है, बहुत बड़े तबके के पास में। ये मैंने आपको इंश्योरेंस में बताया भी था, सिर्फ हमारे यहाँ तीन परसेंट जनता के पास में इंश्योरेंस कवरेज है। तो इस कारण से आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर हमारे यहाँ लोगों का बढ़ जाता है।
अब आप ये सोचो कि स्लम में जो व्यक्ति रह रहा है उसी को ये हेल्थ हजार्ड ज़्यादा होने के चांसेस हैं, क्योंकि वही ऐसी जगह पे रहता है जहाँ सैनिटेशन प्रॉपर नहीं है, रेलवे लाइंस के पास में एग्जाम्पल के तौर पे, हो सकता है कोई सीवरेज लाइन के पास में रह रहा हो, उसको अगर कोई बीमारी होती है तो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर करने के लिए पैसा भी नहीं है उसके पास, तो वो बिलो पॉवर्टी लाइन में शिफ्ट हो जाता है, गरीबी रेखा के नीचे। हमारी सरकार बड़ी मुश्किल से उठा के लाती है ऊपर, वो फिर नीचे खसक जाएगा। हेल्थ सेक्टर में पर्टिकुलरली ये प्रॉब्लम देखी गई है कि बच्चों में अंडर न्यूट्रिशन हो जाता है, प्रॉपरली न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता बच्चों को। इसी कारण से तो आपको पता होगा ना, हमने मिड डे मील स्कीम भी चलाई हुई है, ये मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ। इसी के साथ में हम ग्राउंड वाटर पॉल्यूट कर देते हैं अर्बन एरियाज में। आपको पता होगा कि india सबसे बड़ी कंट्री है जो ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज को सबसे ज़्यादा हार्नेस करती है, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हम ग्राउंड वाटर को पॉल्यूट करते हैं, बहुत सारी क्रॉनिक डिजीजेज हो जाती हैं हमको, कम्युनिकेबल डिजीज हो जाती हैं इन अर्बन एरियाज के कारण, जिसके कारण हेल्थ इफेक्ट्स होते हैं, जिस कारण से ये चीज़ें होती हैं। तो आप ऐसे अपने आंसर को प्रेजेंट करोगे तो बहुत मज़ा आएगा आपको। फिर एनवायरनमेंट क्वालिटी की, अब एनवायरनमेंट की तो क्या ही बात करना, ये तो हम सभी जानते हैं कि इंडस्ट्रीज डेवलप होती हैं, इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी तो उसमें केमिकल इंडस्ट्रीज भी होती हैं। केमिकल इंडस्ट्रीज अगर बहुत पास में डेवलप हो जाए जहाँ पे निवासी एरिया, जहाँ पे रेसिडेंशियल एरिया होता है, तो बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं उसके पॉल्यूशन के। इस इस तरीके से इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो अपना सीवेज या फिर जो वेस्ट होता है वो कई बार नदियों में बहा देती हैं, इससे नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं। हमारी जो लोकल सिविक अथॉरिटीज़ हैं वो प्रॉपरली इतनी स्ट्रेंथन नहीं है कि इसको कंट्रोल कर पाएँ। हमारे यहाँ हीट आइलैंड्स डेवलप हो जाते हैं, दिल्ली पॉल्यूशन के बारे में तो आपने सुना ही होगा, तो हीट आइलैंड्स इसी कारण से डेवलप हो जाते हैं। एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ। अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो 15 से 25% लेबर फोर्स हमारी अनएम्प्लॉयड बैठी हुई है अर्बन एरिया में। हाउसिंग की बात करें, जिनके पास घर है वो भी ऐसे घर हैं बहुत सब स्टैंडर्ड लेवल के, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन नहीं है, टैप वाटर कनेक्शन नहीं है। ट्रांसपोर्ट की बात करें तो ट्रैफिक कंजेशन बहुत होता है, जिस कारण से अगेन पॉल्यूशन बढ़ेगा और अगेन उसके इल इफेक्ट्स चालू हो जाएंगे। तो ये सब साइकिल में होता है दोस्तों, ठीक है। ये मैंने आप लोगों के लिए एक डायग्राम भी बना दिया है कैसे इनपुट सिटी और आउटपुट निकलता है, जैसे फूड एंड वाटर इनपुट में फ्यूल एनर्जी, अब फूड एंड वाटर से फिर इधर आप देखो sewage, exhaust, household factory waste, disposal, ये सब तरीके से आप मेंशन कर सकते हो। और साथ ही साथ जैसा मैं आपको बता रहा हूं कि ये सब साइक्लिक प्रोसेस है, तो वो साइकिल भी मैंने आपके लिए यहाँ बना दी है। देखो आप, माइग्रेशन होगा, माइग्रेशन होगा तो स्लम डेवलप होंगे, स्लम डेवलप होंगे, माइग्रेशन होगा, अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट के कारण इलिटरेसी आएगी, इलिटरेसी, पॉवर्टी, पॉवर्टी बढ़ेगी, क्राइम बढ़ेगा, क्राइम बढ़ेंगे, मेंटल इलनेस ज़्यादा होगी, स्ट्रेस बढ़ेगा, क्योंकि इसी के साथ ओवर क्राउडिंग होगी तो भी स्ट्रेस बढ़ेगा, लोगों को इंजुरीज होंगी, अनहाइजीनिक कंडीशन हो जाएगी, कम्युनिकेबल डिजीज होगी। इस तरीके से अगर आप साइकिल बना के आ गए, you will fetch very good mark, I am assuring you. फिर इसके बाद में कुछ आखिरी बातें दोस्तों आप लोगों के लिए, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं थोड़ा सा जूम करके, तो जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने 5 ईयर प्लान्स, उनके फोकस और उनके एम्फेसिस के बारे में लिखा है जो URBANISATION से रिलेटेड है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये आपका काम है कि आप इन 5 ईयर प्लान्स में जितने भी URBANISATION के लिए स्कीम्स या डेवलपमेंटल प्लान्स गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए हैं, इसको आप लोग खुद से अपडेट कर लोगे। कहाँ पे? हमारे 5 ईयर के लेक्चर सीरीज में। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने पूरे 5 ईयर प्लान की लेक्चर सीरीज बहुत रिलीजियसली देखी है, आपके कमेंट्स में रिसीव करता रहता हूं, जहां पे मैंने आपको एक एक 5 ईयर प्लान एक एक वीडियो में समझाया है बहुत इलेबोरेटली, तो उसमें आप लोग ये अपडेट कर लोगे, ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। ये देखिए पूरे ट्वेल्थ 5 ईयर प्लान तक ये चीजें लिखी हुई है, ठीक है। चलिए इसके आगे आखिरी में कुछ स्कीम्स हैं जो हमारी गवर्नमेंट रन करती है, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म आपको पता होना चाहिए। हमारे यहाँ अर्बन लोकल गवर्नेंस को स्ट्रेंथन करने के लिए सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया। बिल्कुल उसी तरह जैसे पंचायती राज को स्ट्रेंथन करने के लिए कौन सा लाया गया, सेवेंटी थर्ड, वेरी गुड। इसके बाद में फाइनेंशियली इंटरडिपेंडेंट बनाने की जो कोशिश है वो की जाती है, बेसिकली फाइनेंशियल डिपेंडेंसी न रखी जाए, इसका मतलब जो लोकल गवर्नेंस है उसको छूट दी जाए। साथ ही एडमिनिस्ट्रेशन एंड लीगल सपोर्ट को बढ़ाया जाए फ्रॉम स्टेट गवर्नमेंट, और कुछ असिस्टेंस दी जाए सेंटर के द्वारा, जैसे हमारे यहाँ पे स्मार्ट सिटी में दी है, ठीक है। आपको पता होगा लाइट वेट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हमारी गवर्नमेंट इनिशिएट कर चुकी है 6 सिटीज में। तो Jawaharlal Nehru national urban rural mission हमारी गवर्नमेंट चलाया है, Pradhan Mantri Awas Yojana, Atal mission for rejuvenation urban transformation, national urban health mission, कुछ प्रोग्राम्स जैसे slum clearance, construction of new houses, low cost houses, low weight, low finance houses, national housing bank को यहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है, या मैं यूं बोलूं कि एनएचबी के थ्रू हाउसिंग प्रोजेक्ट्स को प्रमोट किया जा रहा है। सौभाग्य इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना, FAME faster adoption for manufacturing of electrical vehicle जहाँ से पॉल्यूशन कम हो पाए, राइट टू एजुकेशन हम लेके आए एजुकेशन के लिए, क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज करने की ज़रूरत है ताकि पॉल्यूशन एमिटिंग जो इंडस्ट्रीज हैं वो अर्बन एरियाज में एकदम रेसिडेंशियल एरिया के पास न खुल पाए। तो दोस्तों this is it about this urbanization. मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इससे बहुत सारी चीजें ग्रास्प करी होंगी and now you would be able to answer any question whichever may come इधर इन द मेंस और in the prelims. That's it from my side. Hope you like this lecture. कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। In the end keep shining, have a good day.